हलो एर्वेन वेलकम टू मनमेकर आएम रंजन कुमार कालिंदी और आज हम लोग बात करने वाले हैं एनेफल में आई हुई जोब वेकेंसी के बारे में एनेफल नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड जो की इंडिया की भारत की एक नवरतन कंपनी में से एक है उसमें जॉब वेकेंसी आई हुई है उसको आज हम लोग डिटेल्स में थोड़ा देखेंगे कि किस तरह का क्या जॉब सेलेक्शन प्रोसेस क्या है एक्जाम का डिटे क्षिजन के लिए दिफ्रेंट पोस्ट में वेकेंसी है डिफ्रेंट यूञेंट के लिए तो सबसे पहले तो आप देखलो इसकी क्रेटिया कि आप इस पोस्ट के लिए इलीजिबल हो या नहीं उसके बाद हम लोग देखेंगे नंबर ओपोस्ट और सेलेक्शन प्रोसेस क तो इसकी बात करें अगर eligibility criteria education qualification क्या चाहिए इस position को apply करने के लिए तो जैसे कि सबसे पहले इसकी बात करें junior engineering assistant grade production की जो position है इसमें आपकी age तो maximum 30 year रहेगी जैसा कि सारा जितना भी post आया है सब में maximum age रखा गया है 30 year चीज साल होना चाहिए तो junior engineering assistant grade की बात करें तो इसमें आपके पास B.Sc. का degree होना चाहिए physics chemistry या mathematics से आपका graduation हुआ रहना चाहिए या फिर आपका three year diploma किया हुआ है chemical engineering में petrochemical में या chemical technology से आपका diploma किया गया है तो आप इस post के लिए apply चाहिए junior engineering assistant grade to mechanical की बात करें तो इसमें आपका three year का diploma होना चाहिए mechanical engineer से आपने किया हुआ है तो इसके लिए apply कर सकते हो assistant engineering junior engineering assistant grade की बात करें instrumention की तो इसमें आपका diploma होना चाहिए instrumention से या फिर electronics और instrumention से या control से electronics and instrumention से electronics instrumention and control या फिर industrial instrumention या फिर process control instrumention या electronics and electrical या फिर applied electronics and instrumention या फिर electronics and communication या electronics and telecommunication या फिर electronics and controlled engineering और Instrumention and Process Control इन सब में से अगर आपका किसी में भी डिपलोमा किया गया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हो जुनियर इंजिनरिंग एसिस्टेंट गरेड इलेक्रिकल की बात करें तो इसमें आपका डिपलोमा होना चीहे, Electrical, Electrical and Electronics या फिर Electrical and Communication या इलेक्टरिकल and Telecommunication या फिर Power Electronics से आपने डिपलोमा किया है तो इसमें अपलाई कर सकते हो, अगर आपने डिपलोमा किया हुआ है, मेकैनिकल से तो आप Junior Engineering Assistant ड्राप्टमेंट के लिए अपलाई कर सकते हो और मेकनिकल से आपने डिप्लोमा किया है तो जुनियर इंजिनरिंग असिस्टेंट एंडी टी के लिए अपलाई कर सकते हो और जुनियर इंजिनरिंग असिस्टेंट ग्रेट केमिकल लेब की बात करें तो इसमें आपके पास ब आर्स में से किसी में भी ठीक है लोकल अटेंडेंट की बात करें तो इसमें आपका पास मैकनिकल इंजिनेरिंग का डिगरी होना चाहिए सोरी डिप्लोमा का डिगरी होना चाहिए नर्स की बात करें तो नर्स में आपके पास 10 प्लस टू किया हो आना चाहिए science से साथ फुल टाइम डिपलोमा होना चाहिए आपका जेनरल नर्सिंग से या फिर मिडवाइब कोर्स आपने किया होए तो इसमें अप्लाई कर सकते हो या फिर फुल टाइम रेगुलर बैचरल डिगरी आपका फार्मिसी भी फार्मा अगर आपने किया हुआ है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हो लैब टेक्निशन की बात करें तो लैब टेक्निशन में भी आपके पास 10 प्लस 2 होना चाहिए आपका साइन से किया हुआ प्लस फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए आपके पास मेडिकल लाब टेक्निशन में तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हो या फिर फुल टाइम आपके पास बैचलर डिगरी होना चाहिए बीसी मेडिकल लाब टेक्निशन के लिए आप तो आप इस चीज के लिए अपलाई कर सकते हो या फिर फुल टाइम बैचलर ब्स किया हुआ है आपने रेडियोग्राफी से मेडिकल टेकनोलोजी से तो इन आप एक्सरे टेकनिशन में अपलाई कर सकते हो एकाउंट्स असिस्टेंट्स की बात करें तो इसमें आपके पास बीकॉंग का डिगरी होना चाहिए अटेंडेंट ग्रेड फिटर आइटि आई वाले जितने लोग इंस्टुमेंट में तो आप इसमें अपलाई कर सकते हो तो इतने सारे पोस्ट में अपलाई कर सकते हैं तो इसमें आपके पास तेंट किया हुआ प्लस पुल टाइम आई टी आई किया हुआ ना चाहिए मैकनिक डीजल ट्रेड से तो आप इस चीज पे अपलाई कर सकते हो और टी टेक्निशन की बात करें तो इसमें आपके पास टेंट प्लस टू किया हुआ और चाहिए फिजिक्स कमेस्ट्री और बायोलेजी में विद मिनीमम वन यह ओ फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा इन ऑपरेशन थेतर टेक्निशन यह आपके पास अगर है तो आप इस चीज को अपलाई कर सकते हो ठीक है तो इतने सारे जो है जौब वेकेंसी मिन्स पोस्ट इन सारे पोस्ट में आपका यह जौब वेकेंसी लोगों के लिए इसमें आप अपलाई कर सकते हो ठीक है तो यह तो थी आपकी सारी इलिजिबली क्रेटेरिया और इसके साथी साथ अगर आप देखोगे नंबर ओपोस्ट तो डिपेंड अपॉन नंबर ओप यूनिट जितने इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट यूनिट म यहां पर एक पोस्ट है यहां पर भी n d t t mechanical के लिए एक पोस्ट है तो ऐसे करके जितने सारे पोस्ट विकेंशी आई हुए हैं सब में नंबर ओं पोस्ट अलग-अलग दिया हुआ है वटिंडा यूनिट के लिए भी आया हुआ है वटिंडा यूनिट के लिए नंबर और पोस्ट अलग-अलग है सारे पोजिशन के लिए ठीक है इसके बाद पानी-पत यूनिट की बात करें तो पानी-पत यूनिट में भी आपको different number of vacancy दिखेंगे सारे पोस्ट में और इसके साथ ही साथ विजयपूर यूनिट के लिए भी आया हुआ है तो यह चार-पांच यूनिट में जो है यह जो vacancy आई हुए है 300 प्लस vacancy आई हुई है जिसका education qualification यह था जिसको हमने अभी discuss किया तो आप इन सब में से कोई भी डिग्री वाले है तो आप इस जोग के लिए apply कर सकते हो ठीक है अब फीज की बात करें जो application फीज रहेगा वो फीज रहेगा आपका 200 प्लस जो bank charge लगेगा वो आपको apply करते नहीं रखी गई है यह जो टूप टेन सरी 200 जो है वो जेनरल पोस्ट और ओवी सी वाले लोगों के लिए रखा गया ठीक है apply करने के लिए आपको करना यह है कि डायरेक्ट आपको इसके official website पे जाना है इसके carrier section पे जाके आपको दिखेगा requirement in NFL उस पे आपको क्लिक करना उसक है आप इसको खिल कर देना साथी साथ जब आप फों अप्लाइ कर रहे है तो आपको ध्यान रखना है कि आपके पास यह जरूरी document का scan copy होना चाहिए क्योंकि जब आप फों अप्लाइ कर रहे हो उसी टाइम आपको यह document जो है संबिट करना है जैसे देटोप पर्थ तो आपके पास employment होना चाहिए अगर आप दिखा रहे हो currently कहीं वर कर रहे हो तो आपके पास उसका joining letter वगेरा होना चाहिए और pay slip होना चाहिए कास्ट अगर आप सो कर रहे हैं तो आपके लिए कास्ट सेस्टिफिकेट होना चाहिए यह भी आपको अप्लोड करना पड़ेगा ठीक है तो यह सारे चीज और साथ अदेंटी पूरूप एक लगेगा अधारकार्ट का जेरो अधारकार्ट का स्कैन कॉपी एक फोटोग्राप और सिगनेचर यह सारा कुछ आपके पास स्कैन रहना चाहिए तो उसके बाद ही आप फॉर्म करना स्टार्ट करना ठीक है अप्लिकेशन के बारे में हमने बता दिया कि 200 लगेगा इस पे सेलेक्शन प्रोसेश जो इसका होने वाला है वो रिटेन बेस पे होने वाला है और पेस रहेगा वह आपका ओफलाइन रहेगा ओ एम आर बेस रहेगा ठीक है ओ एम आर बेस एक्जाम रहने वाला है यह इसका इक्जाम सेंटर जो आपको देखने को मिलेगा वो रहेगा आपका राची लखनौ चंडिगर्ड राइपूर निव देल्ली नोईडा बैंगलोर पाल एहमदबाद हैदराबाद चिन्ने ओची जैपूर मुंबै गवाहटी कोलकत्ता जम्मू भुबनेश्वर विजयवाड़ा पटना गवालियर इन सब जगों में आपका एक्जाम का सेंटर दिया जाएगा तो आप अपने अनुसार कोई भी जगा आप दे सकते हैं फॉ जो भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो जो भी डिग्री जो भी आपका प्रांच है उससे आपके सौहल पुछे जाएंगे और आप्टिटूट का सेक्शन रहेगा ठीक है जो इसमें लैंग्वेज रहेगा वह इंग्लिस और हिंदी दोनों लैंग्वेज मे पैसरी में नहीं रहती है है लिए और इसमें कोई भी नेङटी मारकिंड नहीं रहती है यानिकर अगर गलत और को मस्चर्थ हो नहीं रहेगे तो इसम्सें सवाल पैछे जाएंगे मिक्ष रहेएंगा पचास कर रहे हो उससे आपका 100 पुछे जाएंगे ठीक है तो यह था आपका स्लेक्शन प्रोसेस और एक्जाम का जो पैटन रहेगा उसके लिए और फाइनल जो स्लेक्शन होगा आपका डायरेक्टी रिटेन बेसिस पे ही होगा रिटेन पे आपको चितना मार्क्स लाते हो उस बेस है तो आपका स्लेक्शन हो जाएगा इसके बाद डायरेक्ट आपका मेडिकल टेस्ट और डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसके बाद आपका इसमें जॉइनिंग हो जाए ठीक है एज रिलेक्शेशन भी दिया गया है आपका जैसे कि मैंने बोला था कि जेनरल वाले लोगों के लिए दस साल दिया गया है तो यह सारा एज रिलेक्शेशन है तो इसमें इतना ही इंपोर्टेंट चीज था आपको बताने के लिए और इसकी जो डेट रखी गई है अपलाई करने का जो डेट है आपका वह है दस नौ ऑक्टूबर और यह स्टार्ट हो च से पहले आप इसको इसको अपलाई कर देना अगर आप इस चीज के लिए हो ठीक है चलो ठीक है इतना कुछ था बताने के लिए आपको इस जॉब टिटेल्स के बारे में थैंक्यू सो मच ओके